हर आरत नो खाणियां चाही दिया हन एच चीज़ां इनना चीज़ां नल हर एक आरत हमेशा जवान रह सकती है नमबर एक आरतां ते मर्दां विच ना सर्फ स्रीर दी बनापता फर्क होंदा है बलके उनन ये स्रीर को जरूरतां विच भी फर्क होंदा है एक औरत दे स्रीर वेच समय समय ते हार्मोन्स चेंज हुंदे रहने हैं ऐसले कोच जरूरी पोशकता तो हुंदे हैं कि औरत दे स्रीर ले बहुत ज़्यादा जरूरी हैं नमबर दो तो हनु दस देए कि आयरन दी कमी नल अनीमिया हो सकता है आइरन नल तो हडियां कोशकामानों आकसीजन मिलदा है पर जिकर तो हनो आइरन दी काट हो जावे तान तो हनो थकाव्ट महसूस होन लग जान दी है ऐसलिए अपनी खाने वेच चीकन पालक ते होर हरियां सब्जियां शामल करो जादातर औरतानों को मजोरी दी वजानल हड़ीयां दी दर्दी समस्या हो जान दी है जीवें जीवें उम्र बात दी हैतां परेशानी भी बात दी जान दी है ऐसलिए हड़ीयां मुझबूत बना ले केलशियम बहुत जुरूरी है औरतनों अपनी डाइट वेच केल्शियम शामल जरूर करना चाहिदा है दोद पनीर नहीं आदा सेवन करना बहुत जरूरी है नमबर चार प्रेगनेट औरतना ले फॉलिक एसर बहुत जरूरी होंदा है फॉलिक एसर दी कमी कार नियूरल टूब नों नुकसान पहुंचदा है जैसनल दिमाग ते असर पहनदा है फॉलिक एसर सब तो ज़्यादा हरियां पत्तेदार सबजियां जो सते काजू बेच पाया जानदा है एसले हर एक औरतनों प्रेगनेंसी दे दुरान इन्ना जिजन्दा सेवन जरूर करना चाहिदा है नमबर पांज तो हानु जान के हरानी होगेगी कि स्रीर वेच बिटामन डी दी कमी होंते तो हाड़े स्रीर विच्छा केल्शियम बेकार हो जान्दा है बिटामन डी ही तो हाड़े स्रीर वेच चेल्चा कारनदा कमा करता है बिटामन डी नु अपनी डाइट वेच शामाल कारना लैं तो हनो तोना आते सालमन मारगीया मच्छ मु शामल करना चाहिदा है नमबर शेए फाइवर नल सर्फ तो हड़े बलड शुगर ते केलस्ट्रॉल नो कंट्रॉल करदा है बल्कि तो हड़े पाचन लई भी वेवाद जरूरी हुंदा है इस दी वज़ा नल पेट दियां कई बिमारियां नहीं हुंदियां फाइवर नो पर पूर मात्रा वेच लैन लई अपनी डाइट वेच फाल साबजियां साब्त अनाज बाजरा काजू अते बदाम नो शामल करो नमबर सत मजबूत हड़ियां ते मसल्स लई परोटीन दी जरूरत हुंदी है इस तो इलावा परोटीन शरीर वीच ले जामज नो खत्म कर दिन दा है ते परोटीन सब तो ज़्यादा लाल मास चीकन मच्छी काजू अते बदाम वेच पाया जान दा है डाक्टरां दी मतावक एक औरतनों हर दोज पंताली ग्राम परोटीन दी जरूरत हुंदी है नमबर आट जेकर तुसी निखरीत वचा चौँदे होतां एस गल्दा त्यान रुखो कि तुसी परपोर मात्रा वेच बिटामिन सी देन वालियां चीज़न दा सेवन करो एक आफ्टे वेच कटो कट तेन वार संत्रे दा जूस पियो लाल मेर्च फोल गो भी समीत सारे खटे फ़लांदा सेवन करो नमबर नौ जेकर तो हनु डेल दी बिमारी है तां ए हर्ट अटेक दे रिसको नू कट करन ले ओमेगा थिरी फैटी एसड वेच मद्दगार साब तो हो सकता है अपनी डाइट वेच इसनू जुरूर शामल करो एसले तो हनु सालमान मैकरेल ट्यूनना ते हैरिंग वर्गया मच्छियां खाणियां चाही दियानी एस तों इलावा अखरोट ते असी दे वी जन्दा सेवन भी किता जा सकता है हर लटकी चौंदी है के ओ सुनतर दी से चेरे ते पिंपल होना एक आम गला है इनना पिंपल्स दे ठीक होन जान तो वाद चेरे उकते ओ धाग रह जान दे हन जो के जल्दी जान दा नाम नहीं लेंदे वक वक तरां दिया क्रीमा दी बर्तो करन तो वाद वी तो हनु इनना धागां तब्यां तो छुटकारा नहीं मिल दा एसले असी इनना दाग तब बयानू हटाओं ले कोज क्रेलू नुसक्या वारी दस्थन जा रहे हां आओ जान दे हां एस वारी नमबर एक गुलाव जल अते नेंबू धाराज एक चमचा नेंबू धे रास वित दो चमचे गुलाव जल मिलाओ एस पेस्ट नूँ वी मेंट तक चेरे ते लगाके रखो अते फिर ताजे पाणी नाल तोवो एस नूर जानना लगाओं नाल चेरे ते पई दाग तबे खीरा खीरे चे महांसे अनु तरंत ठीक कारना ते साफ कारन दी शक्ती हुंदी है खीरे नू कद्दू कास कार लो ते अपने चेरे ते एक कांटे ले लगाओं अते फिर ए ठंडे पाणी नाल चेरा तोलो यस नाल ना सिर्फ महांसे साफ हो जानेगे सगो ए महांसे अनू हो तोलास नमबर चार नारील पाणी नारील दे पाणी नल चीरा तो उननल दाग साफ हो जान दे हने महांसे हुटान दा जीकर तो हनू लगए की चेरा ड्राई हो गया है ता चंदन पाधर वेचे दोद्ध मिला के लगा साकड़ी हूँ चोटे चोटे ब्यूटी टीप्स नम्बर 1, सावले रंग नू ने खारण ले अरण्डी दा तेल केस्टर आयल ने बरतोग कार नाल परवट्टेयां दे बाल जी कर चड़ दे हों ता ठीक हो जाने हों नमबर तेन, चोरडियानू समाप्त करले, शहद वेच बदाम पीस के मिलाओ अते पेस्ट बनालाओ, फिर इस पेस्ट नू चेरेते 15 मेंटलाओ लगाके छड़ देओ नमबर चयर, सिक्रीदी समस्य ले, जे वालावेच सिक्रीदी समस्य पैदा हो गई है था वालावेच जयतून्डा तेल हलका कोसा करके, उस वेच नेम्बु दे रास्तियान तैन चार बुंदा मिलाके, इस नू वालावेच लगाओ, इस दी बर्तो नल सिक्री तो राहत 5. महांस्यांदे तब्ब्यानु दूर कारले। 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 5. अते चोड़ियां ते फाइन लाइना भी कट होन गियां। 6. अते चोड़ियां तो चमड़ी दी सेतनु सुधारन ले बहुत प्राणा उपाय है। 5. पपित्ते विच पाया जान बाला पपैन नादा प्रोटीन चमड़ी दे दागतब्यानु दूर कारन विच फाइदे मन्द हुन्दा है। 6. अते चमड़ी दी नमी बरकरार रखन दी समरत्था हुन्दी है। 4. अंड़ी अक्खादी हेट चोड़ियां दिखाई दे लगपैया हन। यसली इन्ना नु दूर कारले अंड़ी दी बर्तो करो। 5. अलोविरा जल अलोविरा जल दियां कोमलते प्रवावशाली विशेष्टा मैस नु अक्खादे हेटा चोड़ियां ले सब्तो बदिया कुदरती करे लूप चारा विच्चो एक वणाउं दियां हन। 6. जैतून दा तेल जिते जैतून दा तेल पोजन नु सबाद बनाउंदा है एक खादे हेठा सोज ते चोड़ियां ले विएक शानदार उन्हावशाली विशेष्टा मैस नु अक्खादे थेल्यां ते चोड़ियां ले विच मदद कर दियां हन। 6. जैतून दे तेल विच नेंबूदियां कोज बूंदा मिला के चेरे दी मालिश करो। जै करतो हानू साधियां विडियां विडियां लग दियाने ता विडियां नू जादा तो जादा लाइक शेर ते चैनल नू सब्सक्राइब कारना बेलको लवी ना पुलियो।